भी एष्ट ऑलाजी सिंप्लिफाइड में आपका स्वागत है आज हम चार्टा कर रहे हैं गरों के उपाय के बारे में तो किसे जो कड़ा पेंना चाहिए इसके संचित जानकारे देने का प्यास कर रहे हैं तो आपने बहुत लोगों को देखता है कि आपने हाथ में कड़ा पेने रहते हैं, तो कड़ा किसे पेनना चाहिए, अगर आपके कुंडली में कोई योग कारख है, और केंद तिकोन में बैठा है, और उसकी कमजोर इस्तिति में है, मजबूत नहीं है, तो उसको मजबूत करन करने के लिए, आपको कड़ा पेनना चाहिए, अगर उसमें योग कारख सूरी गरह है, तो सूरी गरह का अच्छी उसकी छमता बढ़ाने के लिए, और उसका मजबूत करने के लिए, आपको ताम्बे का कड़ा पेनना चाहिए, और जब भी ताम्बे का कड़ा पेनना है, त इसी तरह कुंड़ी आपके आपकी कुंड़ी में चंदमा योग कारक है और अच्छी स्थितिम बैठा है और वो कमजोर स्थितिम है तो उसको मजबूत करने के लिए चांदी का कड़ा पहन सकते हैं और उसके लिए सोमवार के दिन आपको ओम सोम सोमाय नमा मंतर का जाब करते हुए एक सो आठ बार कीजिए और अपनी पूजा जो आप साधन पूजा अपने घर के मंदिल में करते हैं वहाँ दूप अगरबती लगा के सोमार के दिन उसको पहन सकते हैं इसी तरह से मंगल ग्रह आपकी कुंड़ी में यो कारक होके और कमजोर स्थितिम है तो उसको बल जब मंत्र है उसके लिए ऋम अंगार का ईनमा मंत्र का जाप करना चाहिए एक सो आठ बार करना चाहिए और दूप अगरबती लगाके मंगलवार के दिन उसको पहनना चाहिए इसी तरह बुद्द्धगर के लिए आपको अप कुंड़ी में बुद्द्धगर अच्छी उसको बलवान करने के लिए आपको बुद्ध ग्रह को जो कड़ा बनता हो कासे का पड़ा होता है उसको आप बुद्ध टीन पहन सकते हैं मंत्र जो है नमका 108 बार पाढ़ करते हुए आपको उसको बुद्ध के दिन धारण करना चाहिए पाणे के लिए आप सोने का जो कड़ा पहीं सकते हैं और उसके लिए आपको जो दिन है वो गुरुवार के दिन आप दारण कर सकते हैं अच्छे से पूजा पाड़ करके आप दारण कर सकते हैं और ओम गुरुवे नम्हा मंत्र का जाप कर सकते हैं इसी तरह शुक्र करहा आपके कुंडले में यो कारक होके कमजोर इस्तिम है तो उसको बलवान करने के लिए चांदी का जो कड़ा है वह आप पह सकते हैं इसी तरह अगर सनी ग्रह के लिए आपको ओम समसन चराय नम्हा मंत्र का जाप करते हुए सनी अगर यो कारकर कमजोर इस्तिति में है तो उसको बलवान करने के लिए लोहे का भी आप कड़ा पहन सकते हैं तीस तरह से आपने देखा कि जो ग्रह आपकी कुंडली में अच्छे ही स्तिति में है पंतु वो का उसमें बल नहीं है अन्शो में कमी है तो इस तरह से उनके मंत्रों के जाप करते हुए उनके वार के दिन साधान से जो पूजा पार्ट अपने मंदिर में करते हैं दूप अगर्वत्ती से वो करके आपको उस दिन जो बताएवे दिन को जरूर पहन सकते हैं तो इस तरह से आपने देखा कि सरल तरीके से आप अपने कुंडली का विशलेशन करके देख लीजिए जो ग्रह आपको योग कारक हैं होके आपको कमजोर इस तरह बैठे आंसों में कम है तो उनको इस तरह से उनको बल परदांग करके उनके जो रिजल्ट में सुबता बढ़ सकते हैं यह जब भी इंके दसा अंतर पसंद सार वोचर में चलेंगे तो यह आपको जरूर अच्छे फल प्राप करेंगे आपको हमारे वीडियो पसंदा रहा था हमारे जो चैनल है हमारे वीडियो पसंदा रहा था हमारे वीडियो को जरूर आप लाइक कीजिए शेयर इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद